मुझे मेरे घर की खीर बहुत पसंद आती थी बचपन में और स्पेशली मेरे Dadi ke hatho की, जो मेरी फ्रेंड्स को भी बहुत पसंद आती थी। तो आज मैं आपको Kaveer's Kitchen में अपनी Dadi ke hatho ki kheer की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ज़रूर आपको पसंद आने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए एक पैन में घी गर्म किया है एक चम्मच, और उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक, एक चौथाई कप चावल है। इसे मैंने दो से तीन बार धो लिया है। उसके बाद पंद्रह से बीस मिनट भिगो के रखा है पानी में। उसके बाद हम यूज़ कर रहे हैं इसे यहाँ पे। तो ये छोटा चावल लीजिए, नया चावल और खुशबू वाला, तो ज़्यादा सही रहेगा खीर के लिए। अब इसे हम मीडियम फ्लेम पे ड्राई रोस्ट करेंगे घी में, और तब तक करना जब तक ये हल्के से पिंक हो जाए और खुशबू आने लगे तब तक। इसके बाद इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स, काजू, किशमिश, बादाम और मखाने यूज़ किए हैं मैंने। आप अपने पसंद के अनुसार कोई भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। एक मिनट फ्राई कीजिए, फिर हम इसे बंद कर देंगे। अब हम दूध बॉईल करेंगे। तो ये दूध सवा लीटर करीब है, इसे हम बॉईल करेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे रोस्टेड चावल और अच्छे से मिक्स कर लें और धीमी आंच में हम पकने देंगे। पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। फुल फैट वाला, मलाई वाला दूध होता है ना, वो यूज़ करना है, बढ़िया गाढ़ा सा। और इसे हम धीमी आंच में पकने देंगे जब तक कि चावल अच्छे से पक ना जाए तब तक। हल्के से पक जाए चावल, उसके बाद इसमें शक्कर डाल लीजिए आप अपने टेस्ट के अनुसार। फिर इसमें मैंने डाला है चुटकी भर नमक, क्योंकि मीठी चीज़ों में नमक डलता है तो उसका टेस्ट और भी अच्छा आ जाता है। फिर इलायची पाउडर डाला है, कुटी हुई इलायची, और दो चार स्ट्रैंड्स हैं केसर के। तो केसर जो है वो Dadi की टिप्स नहीं है, ये मैं डाल रही हूँ, तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप अगर डालना चाहें तो डाल सकते हैं। धीमी आंच में आराम से पकने दीजिए खीर को। दूध गाढ़ा हो जाएगा और कम हो जाएगा क्वांटिटी में, और चावल बढ़िया पक जाएंगे तब तक हमें इसे पकाना है। आप चावल को उंगली से मसल कर देख लीजिए, अगर वो पिस रहे हैं मतलब अच्छे से पक चुके हैं, दूध भी गाढ़ा हो चुका है। तो अब गैस को हम बंद कर देंगे और खीर को हम ठंडा होने देंगे, क्योंकि खीर या मीठी कोई भी चीज़ हो ठंडी ठंडी अच्छी लगती है। तो ठंडा करने के बाद इसे सर्व करें, ज़रूर पसंद आएगी, बनाकर देखिए। और रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.